स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Padhai Ka Safar 2.O में। यहाँ पर जैसे कि हम आपके लिए को करिकुलम कोर्सेज़ की एक सीरीज़ जो है चला रहे हैं प्रहर 2.0। इसके तहत हम आपको सेमेस्टर फर्स्ट और सेमेस्टर थर्ड में जितने भी को करिकुलम कोर्सेज़ होते हैं उनके लिए स्टडी मटेरियल्स और एमसीक्यू क्वेश्चंस जो कि इम्पोर्टेंट बहुत ही ज़्यादा रहते हैं एग्ज़ाम में आने वाले, वो सब हम आपको यहाँ पर बताएंगे, जिससे कि आपकी एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से हो सके। तो यहाँ पर सबसे पहले जो हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं वो है women freedom fighters of India. जिन भी बच्चों ने को करिकुलम सब्जेक्ट के रूप में इस सब्जेक्ट को चुना है सेमेस्टर थर्ड में, उन सभी के लिए यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट और इम्पोर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस हम आपको करवाएंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये है इस सब्जेक्ट का सिलेबस, जिसमें आपको मोस्ट प्रोबेबली सारे चरित्र चित्रण ही पढ़ने हैं अलग-अलग फ्रीडम फाइटर्स के। जितनी भी Women Freedom fighters India में 1857 के रिवॉल्ट के दौरान रहे, उन सभी के बारे में आपको यहाँ पर पढ़ना है और उसी से रिलेटेड important MCQ questions exam में आएंगे। यहाँ पर सबसे पहले यूनिट फर्स्ट में रानी लक्ष्मीबाई, इनका जो है चरित्र चित्रण हम आपको पहले थोड़ा सा समझा देते हैं, उसके बाद इससे रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आपको इसी वीडियो में बताए जाएंगे। जैसा कि 1857 के दौरान ब्रिटिश रूलर्स के विद्रोह में इंडिया के काफ़ी सारे भागों में अलग-अलग तरीके से रिवॉल्ट छेड़ दिया जा चुका था। उसी, उसी के दौरान जिन भी स्वतंत्रता सेनानियों ने इस रिवॉल्ट में भाग लिया और अलग-अलग प्रकार से विद्रोह प्रदर्शित किया, उन सभी को यहाँ पर सिपाही उस समय कहा जाता था। सिपाही बेसिकली हिंदी के शब्द सिपाही से डिराइव किया गया एक शब्द है, जिसका मतलब होता है फाइटर्स, सो उन्हें सिपाही कहा जाता था। इसी के तहत रानी लक्ष्मीबाई, जिनके बारे में आपने सुना होगा, तो उनका जन्म बेसिकली बनारस में 1827 के दौरान हुआ था और वह आगे चलकर झांसी की रानी के नाम से प्रसिद्ध हो गईं। Her parents Moropant Tambe and Bhagirathi told her name as Manikarnika in the childhood. उनके माता-पिता मोरपंत तांबे और भागीरथी बाई जी ने उनका नाम गंगा नदी के ही नाम पर मणिकर्णिका उनके बचपन में रखा था, लेकिन बाद में उनका नाम रानी लक्ष्मीबाई के नाम से ज़्यादा प्रचलित हो गया। सो, आगे चलकर जब उनकी माताजी भागीरथी बाई जीवित नहीं रहीं तो मोरपंत तांबे उनके पिताजी बिथूर नाम की जगह पर शिफ्ट हो गए, जहाँ पर वह बाजीराव सेकंड नाम के एक पेशवा रूलर के लिए काम करते थे।
रानी लक्ष्मीबाई जो थी वह बचपन से ही काफ़ी सारे दोस्त बनाने में बहुत ही ज़्यादा तेज़ थी। सो उनके जो दो दोस्त थे बहुत ही करीबी, नाना साहेब और तांतिया तोपे, उन दोनों के साथ वह बचपन में बहुत खेला करती थी और उन्हीं के साथ she learn to ride and shoot, यानी कि उसी के साथ इन्होंने घुड़सवारी करना, शूटिंग करना, ये सभी काम जो उस समय लड़कियों को करने में मना हुआ करते थे वो सभी उन्होंने सीखे थे। उस समय सभी लोग उन्हें बाजीराव के साथ साथ छवि कह के बुलाते थे, यानी बाजीराव जी और बाकी सब लोग भी उन्हें उस समय छवि कह के बुलाते थे, जिसका मतलब होता है द स्वीट वन। आगे चल के गंगाधर राव नामक झांसी के राजा से उनकी शादी हो गई थी। उस समय उनकी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं थी। She was himself herself a child of about only fifteen, but she was bold and intelligent. The bride was given a name Lakshmi Bai. तब उनको लक्ष्मीबाई नामक एक नाम प्रदान किया गया, जो कि आगे चल के झांसी की रानी भी कहलाई। जो झांसी थी उस समय सेंट्रल इंडिया कहलाई जाती थी, जो कि इस समय मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। वहाँ के लोगों ने भी लक्ष्मीबाई का बहुत अच्छे से स्वागत किया और उनको बहुत ज़्यादा प्रेम प्रदान किया। आगे चल के लक्ष्मीबाई और गंगाधर राव का एक बेटा हुआ, लेकिन दुर्भाग्यवश वो कुछ ही महीनों के अंदर नहीं रहा। इससे वहाँ के लोग बहुत दुखी हो गए थे। उस समय ऐसा प्रचलन था कि अगर जैसे किसी का कोई रूलर है तो वहाँ पर अगर उनका बच्चा नहीं होता है तो वो किसी ऐसे बच्चे को अडॉप्ट कर लेते हैं जो कि आगे चल के उनकी उपाधि को संभाले। तो गंगाधर राव और लक्ष्मीबाई जी ने एक पाँच साल के बच्चे आनंद राव को, उनके कज़िन के जो बच्चा था उसको अडॉप्ट करने का फैसला लिया, जिसके बाद एक बहुत ही अच्छी सेरेमनी ऑर्गेनाइज़ की गई 19 नवंबर 1853 को, जिसमें आनंद राव जो कि उनका अडॉप्टेड चाइल्ड था उसको उन्होंने दामोदर राव नाम प्रदान किया। उस समय गंगाधर राव जी ने ये ऐलान भी करवाया कि जब तक आनंद राव, जिसको बाद में गंगा दामोदर राव कहा गया, वो जब तक बड़ा नहीं हो जाता तब तक लक्ष्मीबाई जी ही झांसी को संभालेंगी और उसको रूल करेंगी। लेकिन इसी के बाद से लेकिन इसी के बाद सारी समस्याएं जो हैं झांसी में शुरू होने लग गईं। जब ऐसा होने लगा तो राजा की जो है वो अगले ही दो दिन के अंदर मृत्यु हो गई थी। उनकी मृत्यु के पश्चात जैसा कि उनके कहे अनुसार झांसी को रूल करने की जिम्मेदारी उन्होंने अपनी पत्नी लक्ष्मीबाई जी को प्रदान की थी। ऐसा सुनते ही वहाँ का जो गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी था, जो कि ब्रिटिश रूलर था, उसने झांसी को अपने कब्ज़े में ले लेने की बात की। उस समय ब्रिटिश रूलर्स की जो कूटनीति थी वो ये थी कि जब भी किसी स्टेट या किसी एम्पायर का रूलर जो है नहीं रहता था, ख़त्म हो जाता था, तो वो उस जगह को अपने अंडर ले लेते थे। इसको डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स कहा जाता था उस समय, जैसे कि किसी के शासन या उसके स्टेट को हथिया लेना। लक्ष्मीबाई जी ने उस समय इस चीज़ का विरोध करते हुए काफ़ी सारे लेटर्स जो हैं वो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ को लिखकर भेजे कि वो ऐसा ना करें, लेकिन उनकी पुकार किसी ने भी नहीं सुनी। ब्रिटिश एम्पायर ने ऐसा दिखाया जैसे उन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इसके बावजूद लक्ष्मीबाई जी ने हार नहीं मानी और वह डट कर ब्रिटिश कानून के आगे खड़ी नहीं और उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि मैं किसी भी हाल में झांसी उन्हें लेने नहीं दूंगी।
ऐसे ही करते करते तीन साल बीत गए और फाइनली 1857 के रिवॉल्ट वाला साल आ गया। उस समय एक चीज़ बहुत प्रचलन में आने लग गई थी, जैसे कि ब्रिटिश शासन ने उस समय अपने सिपाहियों को और आर्मी में जितने भी लोग हैं उन सबको राइफल्स में एक नए प्रकार के कार्टिलेज जो हैं वो इंट्रोड्यूस कराकर यूज़ करने के लिए कहे गए, जिसमें पोर्क, बीफ और इस प्रकार के मांस मांस का इस्तेमाल होता था बेसिकली। तो जो हिंदू थे सिपाही, उन्होंने इस चीज़ का खुलकर विरोध किया क्योंकि छूना मना है, लेकिन राइफल्स को लोड करने के लिए उसमें कार्टिलेजेस को मुंह से छूना पड़ता, तो इसका विरोध बहुत ज़्यादा चला था उस समय, जिसके तहत उन सभी सिपाहियों ने झांसी की रानी से भी इसके लिए रिवॉल्ट करने को कहा। लेकिन at the same time British rulers ने भी झांसी की रानी से आकर इस चीज़ को बंद कराने के लिए कहा कि वह अपने लोगों से कहें कि वो रिवॉल्ट ना करें। अब ये झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के लिए एक बहुत ज़्यादा दुविधापूर्ण स्थिति हो चुकी थी, क्योंकि वह ब्रिटिश रूलर्स के लिए भी लॉयल रहना चाहती थी और जो हिंदू सिपाही हैं जो कि उनके पास मदद के लिए आए हैं उनके भी प्रति वो निष्ठुर नहीं हो सकती थी, इसलिए वो, क्योंकि वो भी फ्रीडम चाहती थी। जैसा कि ब्रिटिश रूलर्स चाहते थे कि लक्ष्मीबाई उनका साथ दें इस रिवॉल्ट में, लेकिन लक्ष्मीबाई ने इस चीज़ से इनकार कर दिया और फाइनली जो है वह इंडिपेंडेंस की लड़ाई में कूद पड़ी। इसके लिए उन्होंने झांसी में दो नई फैक्ट्रीज़ बनवाई जो कि हंड्रेड्स ऑफ राइफल्स और स्वॉर्ड्स वगैरह यानी तलवारें और युद्ध का सामान बनाने के लिए तैयार करती थी, जिससे कि धीरे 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 करते झांसी की जो आर्मी है उसमें कई सारे लोगों को ट्रेन किया गया और करीबन पंद्रह हज़ार सिपाहियों की ये आर्मी खड़ी कर ली गई। अराउंड मार्च नाइन एटीन फिफ्टी एट के अराउंड जब बहादुर शाह ज़फ़र को रंगून में एग्जाइल के लिए पकड़ लिया गया था, तब they were ready to take on Lakshmibai. उन्होंने लक्ष्मीबाई को भी अपने कब्ज़े में ले लेने का सोचा। The job was given to their best general Sir Hugh Rose, और ये काम उनके best general attorney Sir Hugh Rose को दिया गया। मार्च थर्टी वन की इवनिंग को लोगों ने नोटिस किया कि एक बहुत बड़ी आग जो है वो बेटवा रिवर के पास से दिखाई दे रही है। ये एक प्रकार का सिग्नल था तांतिया तोपे, जो कि लक्ष्मीबाई के चाइल्डहुड फ्रेंड थे, उनके बचपन के मित्र थे, वो वहाँ पर आ चुके थे पेशवा नाना साहेब जी की आर्मी के साथ लक्ष्मीबाई जी की मदद के लिए। The people inside the fort cheered with relief. लेकिन ह्यूग रोज़ की भी आर्मी जो है वह कम नहीं थी, वो भी डट कर खड़ी रही और लगातार इन पर लड़ाई अग्रसर करती रही। इसके तहत तांतिया तोप को वापस पीछे छिपना पड़ा कल्पी नामक एक जगह जो कि वहाँ से 170 किलोमीटर दूर थी। इस लड़ाई में अराउंड 5000 सिपाही लक्ष्मीबाई जी के मारे गए थे अब तक रोज़ की आर्मी द्वारा, और रोज़ की आर्मी में केवल 60 लोग अभी तक मारे गए थे, जो कि एक बहुत बड़ा डिफरेंस है।
इसके बाद रानी लक्ष्मीबाई अपने पुत्र दामोदर राव को लेकर किले से निकल गई और जाकर तात्या तोपे को वहाँ पर मिली, कल्पी में जाकर। वहाँ उन्हें राव साहब, जो कि बाजी राव जी के नेफ्यू थे, उन्होंने भी उनको ज्वाइन कर लिया और ये तीनों ही ग्वालियर जा पहुँचे, इस उम्मीद में कि सिंधिया ऑफ ग्वालियर उनको सपोर्ट करेंगे इस लड़ाई में। लेकिन वो उनको सपोर्ट नहीं कर सके क्योंकि वो ऑलरेडी ब्रिटिश रूल के साइड थे। लेकिन फिर भी सिंधिया ऑफ ग्वालियर की जो आर्मी मैन थे उन्होंने उनको सपोर्ट प्रदान किया, जिससे कि वह इस लड़ाई में उनका साथ दे सकें। लेकिन लक्ष्मीबाई जी अभी भी बहुत ज़्यादा चिंतित थी, रेस्टलेस थी। उन्होंने कहा, we must prepare our self for another onslaught. She said to Tatya Tope and Rao Saheb. Sure enough, by June 16 the bugle sounded outside Gwalior fort. Rose was back with more men and more armies. इसके बाद रानी लक्ष्मीबाई जी ने एक वापस से एक जंग शुरू कर दी और अपने घोड़े पर बैठकर दोनों हाथों में तलवार लेकर वह पूरी दिलेरी और बहादुरी के साथ लड़ी। अपने अंतिम प्राणों तक वह लड़ती रहीं, लेकिन उसके बाद भी उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु की खबर जैसे ही उनकी पूरी आर्मी को पता चली तो उन सभी का दिल टूट गया कि उनकी अब रानी जो है वो अब नहीं रही। लेकिन जाते वक्त उनके जो लास्ट शब्द थे वो थे, give my jewels to my soldiers and look after little Damodar, यानी कि मेरे जितने भी हीरे जवाहरात गहने हैं वह सभी मेरे सोल्जर्स में बांट देना और मेरे छोटे से बेटे दामोदर की देखभाल करते रहना। रानी लक्ष्मीबाई जी के मरने के बाद पेशवा जो है वो उसने अपना हार्ट खो दिया था, यानी अपना जो दिल है वह अब नहीं रहा। इसके बाद जो सिंधिया था वो वापस से ग्वालियर पहुंच गया, तात्या तोपे को भी पकड़ लिया गया। उसके 4 ईयर्स के लेटर राव साहिब जी को भी पकड़कर बंदी बना लिया गया, जिसके साथ ही जो सिपाही म्यूटिनी थी, ये रिवॉल्ट जो था वो एक एंड के करीबन आ गया था। तो ये था एक शॉर्ट डिस्क्राइब रानी लक्ष्मीबाई जी के कैरेक्टर और उनकी स्टोरी के ऊपर। अगर आपको इसे डीप में और स्टडी करना है तो आप हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और अगर आपको किसी भी प्रकार की और कोई दिक्कत है तो वो अभी हम आपको जल्द से जल्द हल करने की कोशिश करेंगे। इसके बाद इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, वो एंटायर स्टोरी से जो एक समरी के रूप में जनरेट किए गए हैं और आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो चलिए इन्हें देख लेते हैं। What was the name of Rani Lakshmi's husband? उनके पति का क्या नाम था? तो गंगाधर राव जी, जिनसे उनकी शादी हुई थी। Option number B is the right answer. Next question है, which among the following places is the birth place of Rani Lakshmibai? उनका जन्म जो है वो वाराणसी यानी बनारस में हुआ था। What was the name of Rani Lakshmibai's father? उनके पिताजी का क्या नाम था? तो मोरपंत तांबे उनके पिताजी का नाम था। What was the name of Rani Lakshmibai? तो उनका जो अडॉप्टेड सन था उसका नाम आनंद राव था। जब वो 5 साल का था तब उसे अडॉप्ट किया गया था, लेकिन बाद में एक सेरेमनी में उनका नाम बदलकर दामोदर राव रख दिया गया। तो अगर दोनों में से कोई भी आता है आपको ऑप्शन में तो वो दोनों ही सही आंसर होंगे। आनंद राव भी सही है और दामोदर राव भी सही है, क्योंकि वो दोनों उनके अडॉप्टेड सन के ही नाम। Along with Tatya Tope, Rani Lakshmi Bai captured the fort of option number C Meerut.
Birth place of Rani Lakshmibai. So उनका जो चाइल्डहुड नेम था वो मणिकर्णिका था, बाद में उनका नाम आगे चल के रानी लक्ष्मीबाई बदल कर रख दिया गया था शादी के उपरांत। Who asked Rani Lakshmibai to surrender and leave the fort? So उस दौरान ह्यूग रोज नामक जो रूलर था ब्रिटिश आर्मी में, उसने रानी लक्ष्मीबाई को सरेंडर करके किला छोड़कर चले जाने के लिए कहा था। Name the horses of Jhansi की रानी। तो उनके पास जो घोड़े थे उनके नाम सारंगी, पवन और बादल था। ये वाला option number B is the right answer. In which year did Rani Lakshmibai died? तो रानी लक्ष्मीबाई जी की मृत्यु जो है वो 1858 में हुई थी। यहाँ पे गलत प्रिंट हो गया है, तो इसको आप सही कर लीजिएगा, ये आपका सही आंसर है। In which year King Gangadhar Rao died? So 1850 is the right answer, option number C. Name the queen who ordered Britishers to attack Jhansi and kill Lakshmibai. उस समय क्वीन विक्टोरिया जो थी उन्होंने ये ऑर्डर निकाला था कि रानी लक्ष्मीबाई को मार दिया जाए और झांसी को अपने कब्जे में ले लिया जाए। So Queen Victoria is the answer here. What is the name of the adopted son of Lakshmibai? तो जैसे कि मैंने पहले बताया था, आनंद राव जब वो पाँच साल के थे तब उन्हें अडॉप्ट किया गया था रानी लक्ष्मीबाई जी द्वारा। बाद में उनका नाम बदलकर दामोदर राव रख दिया गया। तो अगर दोनों आते हैं तो वो दोनों ही ऑप्शन सही होंगे। What is the famous poem written by Subhadra Kumari Chauhan about Lakshmibai? तो एक वीर रस की बहुत प्रसिद्ध कवयित्री रही हैं सुभद्रा कुमारी चौहान, जिन्होंने लक्ष्मीबाई जी के चरित्र के ऊपर काफ़ी सारी कविताएं लिखी हैं। तो वो जो कविता थी जो मोस्ट फेमस उनकी लिखी हुई है वो है झांसी की रानी, जो कि वीर रस की कविता है। How much annual pension did East India Company offer Rani Lakshmibai to leave the fort of Jhansi? Rani Lakshmibai ji को कितनी एनुअल पेंशन जो है ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा ऑफर की गई थी जिससे कि वो झांसी का फोर्ट छोड़कर चली जाएँ? तो अराउंड सिक्सटी थाउजेंड उस समय उनको इतने पैसे ऑफर किए गए थे कि वो झांसी का किला छोड़कर हमारे लिए चली जाएँ। Where did Rani Lakshmibai died? तो रानी लक्ष्मीबाई जी की मृत्यु ग्वालियर में हुई थी। The Rani Jhansi Marine National Park is located in, इस समय वो जो है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स पे situated. Rani Lakshmibai is also known as warrior queen. Rani Lakshmibai को वॉरियर क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, तो उन्हें वॉरियर क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। During the 1857 uprising what was Rani Lakshmibai's primary motive and goal? अट्ठारह सौ सत्तावन के दौरान रानी लक्ष्मीबाई का जो मेन प्राइमरी गोल था या उनका जो मेन उद्देश्य था वो क्या था? So option number B, to establish an independent kingdom of Jhansi. वो झांसी को एक इंडिपेंडेंट किंगडम के रूप में चाहती थी जिस पर किसी भी प्रकार की बाहरी शक्ति का हुकूमत ना चले। What was the emblem of Jhansi under Rani Lakshmibai's rule? Rani Lakshmibai ji के शासनकाल के दौरान झांसी का एम्बलम क्या था?
तो उसका जो साइन था वो है टाइगर का निशान था उस समय। Rani Lakshmibai was known for her strong support of gender equality. She trained women in martial arts and encouraged them to join her army. What were these female soldiers called? उस समय वह जेंडर इक्वालिटी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती थी। इसके तहत वो वुमेंस को और लड़कियों को वो सभी चीज़ें सिखाती थी जो कि उस समय युद्ध में उन्हें सीखने की मनाही होती थी। तो इस प्रकार से वो फीमेल सोल्जर्स को ट्रेन करने का काम करती थी और उस फीमेल सोल्जर्स की आर्मी को दुर्गा दल कहते थे। So option number D is the right answer. Which Maratha leader supported Rani Lakshmibai by providing her troops during her struggle against the British? So option number D Tatya Tope is the right answer. जो कि उनके चाइल्डहुड फ्रेंड थे, उन्होंने उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और अपनी आर्मी के ट्रूप्स उनको प्रोवाइड किए इस रिवॉल्ट के दौरान। Rani Lakshmibai's association with the Maratha Peshwa is often related to which event? इस प्रकार का जो सिपाही म्यूटिनी कहलाता था उस समय, वो इस रिवॉल्ट को कहा जाता था, द सिपाही म्यूटिनी ऑफ 1857 के दौरान जो रिवॉल्ट हुआ था। ये एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who wrote the bibliography the Rani of Jhansi which is a significant source of information about Rani Lakshmibai's life? तो लाला लाजपत राय जी ने एक बिब्लियोग्राफी लिखी थी रानी लक्ष्मीबाई जी के जीवन चरित्र के ऊपर, जिसे the Rani of Jhansi title दिया गया दिया गया।